बढ़ गया दो साल में पहले दो साल में सैचुरेशन एक स्टिर रहा लेकिन बाकी के साथ साल में नेट सैचुरेशन या मतलब आक्विफर में दी सैचुरेशन बढ़ते गया और अंतिल साल में 93 में दी सैचुरेशन की लेवल लगभड एक्विफर की जो मोटाई थी उस मोटाई के इतना डी सैचुरेशन एक्विफर में हुआ मतलब इस साल एक्विफर का के तल तक पानी का लेवल चला गया अब इसके बाद की स्थिती क्या होती है इसके बाद की स्थिती वो स्थिती है जो बहुत सारे इलाकों में इस देश में हुआ है कि एक बार अक्विफर के बेस में पारी चला जाता है उसके बाद वहाँ टीप ट्रिलिंग की संदावना ज़्यादा बढ़ती है इस एरिया में वैसे ही कुछ हुआ लेकिन यहां गहरे अक्वाफर्स नो हमना होने के कारण टीप ट्रिलिंग में अपने आप ही एक निर्बान पाया गया आगे बढ़ते हैं अब यह है सिकिम के अंदर स्प्रिंग्स कुछ साथ या आठ स्प्रिंग्स के डिश्चार्ज जेस रगवाफ एक ही इलाके के स्प्रिंग्स हैं यह दो सीजन के रेंपॉम है और आप यह देख सकते हैं कि एक स्प्रिंग में बहुत ज़्यादा डिश्चार्ज होगा है दिश्चार्ज is very high, it goes to 100 liters per minute बाकी के जो स्प्रिंस है उसमें से कुछ स्प्रिंस सीजनल है जैसे ये लान वाला कुछ स्प्रिंस लो डिष्चार्च के लेकिन पूरे साल चलने वाले हैं और ये स्प्रिंद बहुत ही variable discharge का स्प्रिंग है इसका मतलब है कोई भी एक एरिया में और मुझे पता नहीं, लेकिन बहुत सारे लोग, बहुत सादों तक, हमें भी ये बार बहुत अश्चर रखती लगी, कि बहुत सारे लोग 5-6 साल पहले जब हम हम इमाली क्षेदर में काम शुरू किये, तब बहुत सारे लोगों का ये माना था, कि spring में जो पानी आता है, a lot of that water might also be from floodment. So the recognition of spring water as groundwater is also not very clear, even in areas like the Himalayan region. So spring के बारे में भी कहीं न कहीं ground water और spring का सम्मध है, और हमने ये रेखा है कि spring को लेके इस देश में, या Himalayan region को लेके इस देश में अभी तक Central Ground Water Board जैसी संस्ता ने भी assessment नहीं की है. The entire Himalayan region in this country is unassessed where groundwater is concerned. And that's a very large, large part of the country. Okay. Now, this diversity, ये जो विवित्ता है, ये विवित्ता वो spring के catchment के अंदर भी हो सकती है. और उस catchment को, क्या आप surface water काएंगे, ground water काएंगे, दोनों मिला के काएंगे, ये तो सवाल है. लेकिन कहीं न कहीं, springs और aquifers इन दोनों का भी बहुत ही नजदी की संबंध है. I am sure many of you have seen this diagram many times before, but I am very fascinated with this diagram myself. The tubes, ये दर्शाती है कि aquifer का depletion, मान लो कि 10-12 साल जग, जैसे मैंने पहले बताया, 10-12 साल में aquifer का depletion क्या हुआ है? और उसमें एक, दो बहुत ही मैत्वपूर्ण चीज दर्शाने की कोशिश की है. जैसे आप देखोगे, कि पहले वाले में aquifer भरा हुआ है, और भरे हुए aquifer से पानी टपक रहा है नीचे, और नीचे गित के बह रहा है. ये जो चीज है, जिसको टकनी की भाशा में base flow या mood प्रवा मानते हैं. aquifer भरा हुआ aquifer, इसका excess जो पानी है, ये पानी कहा जाएगा? ये पानी नदी नालियों के जरीए, नदी नालियों के प्रवागे से निकल जाएगा. अब इसको आप निकल जाना, बह जाना, waste होना, ये कहेंगे? या इसको आप ecology या environment को भूजल का योगदान कहेंगे? ये एक बड़ी समस्या है. क्योंकि हम मानते हैं कि कोई भी assessment जब होता है ground water का, तो उसमें there is this whole concept of ground water being wasted away to the sea. भूजल का समंदर की तरफ प्रवा होके उसका नाका महमा. इस पानी को बिना लिये, हम इसको अगर छोड़ देते हैं तो वो wasted, wasting माना जाता है. और इसी भी, अभी भी बहुत सारे इलाकों में ये exploration की जो बात मैंने की, कि पानी ढूणने की बात की, कि पानी ढूणना ताकि वो waste न जाता है. तो ये एक सवाल है, कि क्या हम इसे waste मानते हैं, या क्या इसका कुछ उप्योग है. दूसरा चीज है, कि जैसे तुशार शार जी मानते हैं, कि कोई भी एरिया में जब ground water exploitation होता है, तो वो चार अलग-अलग stages से बुजरता है. पहला stage होता है, जहाँ agriculture की size कम है, agrarian economy कम है, बहुत बड़े पैमाने पर agriculture नहीं हो रहा है, subsistence agriculture है, खास करके rain-fed farming में लोग हैं. जब इसमें irrigated में चला जाता है, खास करके भूजल को लेके, तब agriculture की size बढ़ती है, pumps, pumps ज़्यादा आते हैं उस area में, और कहीं न कहीं aquifer और agriculture के अंदर एक ताजमेर बना हुआ है. इसके बाद जैसे aquifer depleted होने लगता है, फिर उसका असर agriculture पर गिरता है, pondensity भी कहीं न कहीं stabilize हो जाती है, वगएर वगएर. अब इसमें हम ये मानते हैं, कि आज भी इस देश में कुछ इलाके ये stage में हैं, कुछ इलाके ये stage में हैं, और कुछ इलाके जहाँ aquifer का depletion हुआ है. अब अगर ये तीन इलाके इन तीन stage में हम मानते हैं, तो फिर वहाँ जो भूजर प्रवंदन की भूमिका होगी, वो वहाँ अलग होगी, यहाँ अलग होगी और यहाँ अलग होगी. कहीं न कहीं इस रण नीती को खोजने का एक उद्देश ये participate free ground water management के अंदर भी होना चाहिए. चलो आगे बढ़ते हैं, अब यह होना चाहिए जो मैंने कहा, यह क्यों होना चाहिए? तो मैंने यह पहले भी कहा होगा, आपने सुना भी होगा, कि भूजल यह पत्तर या पत्तर से बनी हुई जो material है, चीज है, इसके अंदर हमें मिलता है, हमें प्राप्त होता है. अब इसको अगर हम मानके चलते हैं, तो पूरे विश्व के लगबख 85-85% रॉक टाइप्स इंदिया में पाये जाते हैं. मतलब आपने bio diversity, यह आपने सुना होगा, आपने agriculture diversity के बारे में चल्चा की होगी, लेकिन हम यहाँ जो बात कर रहे हैं, यह litho diversity, litho मतलब rock type, rock की diversity की वजह से, ground water के conditions में भी बहुत सारी diversity आपको मिलती है और ये diversity की वज़े से जिस पहमाने पे बूजल की समस्या उबर के आती है जो बदलाव आता है जो अभी मैंने बताया अलग-अलग stages में और जो विवित्ता स्थानिक या स्थानिक विवित्ता या बड़े पेमाने पे विवित्ता या आपको दिखाई देती है इसका कुछ एक आपके सामने मेरे विचार रखने की एक ये कोशिश है तो यहाँ मैंने क्या किया है यहाँ मैंने एक तो चौरस किलोमेटर में अलग-अगर-अलग प्रकार के आक्विफर आपको मिलते है जैसे कि अगर पुने में आप बैठे है जहां लावा रस से बने हुए पत्तर है बसाइट जिसको कहा जाता है बसाइट आक्विफर शायद स्क्वेर किलोमेटर में नहीं लेकिन स्क्वेर मीटर में आपको मिलेगे, इसका पैमाना जमीन के उपर, ये स्क्वेर मीटर पे आपको मिलेगा अगर आप गाल्प के क्षेधर में चले गए उतर्वदेल, बिहार, पंजाब, हर्याना, तो वहाँ आक्विफर का पैमाना हो सकता है हजारो, चौरस किलामेटर, थाउसंद स्क्वेर किलामेटर, दूसरी तरफ, मैंने लैंड्स के, जो हमने पहले एक अलग-अलग रंग के कार्ट्स के आपने जो जवाब लिखे है, वो पैमाने को देखने की कोशिश की है, कि एक plot size, एक खिसान हूँ मैं, मेरा एक छोटी सी जमीन है, उसके अंदर एक कुवा है, ये एक पैमाना हो गया, एक गाउ है, या watershed है, ये दूसरा पैमाना हुआ, और बड़ा इलाका हो सकता है, फिर वो गाउ अगर पंचायत लेते हैं, पंचायत के उपर block आता है, block के उपर district, district के उपर state, तो ऐसा ये पैमाना लेने की कोशिश की है, और तीसरा है, समय, कि क्या time लगता है, aquifer को exploit, या पूदा खाली होने के लिए, तो जैसे कि अगर छोटा aquifer, वेसाल्ट का aquifer है, वो अमुक pumping से, अगर पांच साल में खाली होता है, तो उस pumping से alluvial aquifer नहीं खाली होता है, उसको और लंबा समय लगेगा, तो यह समय की एक, समय का मापन, या समय का प्रमान, दर्शाने की कोशिश की है, और चार प्रकार की aquifer मैंने कंसिडर किये हैं, हार्ट रॉक जो ज़्यादा तर सांथ इंडिया में पाये जाते हैं, थोड़ा बहुत गुजराद में भी है, महराष्टर में भी है, सेंट्रल इंडिया में थोड़े बहुत aquifers है, लग भर, I think about 60% of India is hard rock aquifers, दूसरा जिसको करबॉनेट्स कहते हैं, जो चूने का पत्थर है, चूने का पत्थर घुल के उसके अंदर जगह बनती है, और वो aquifers बनता है, तीसरा, जो गाध जब ठोस हो जाती है, गाध का जब पत्थर हो जाता है, जैसे sandstone, sedimentary rocks जहां जैसे sedimentary rocks में oil भी पाया जाता है बहुत गेराई पे sedimentary rocks में आपको oil बिलता है वो टाइप के sedimentary rocks और finally चौथा को है unconsolidated मतलब जो गाज का चेत्र है ये भी काफी बड़े पैमाने पे हमारे धेश में है तो इन चारों को अगर हम देखे तो अगर एक plot के level पे अगर हम देखे तो कहीं न कहीं hard rock aquifers ये एक plot के level से लेके थोड़ा सा और बड़ा पैमाना जैसे कि community या watershed level पे ये aquifers पाए जाते है और अगर ये aquifers की over exploitation की समय सारणी अगर हम देखे तो हो सकता है 10, 5 साल, 10 साल, 15 साल का अधीस को लगता है अगर हम थोड़ा सा पैमाना बढ़ाए और मान लो एक district के level पे चले जाए तो carbonates की aquifers जो है चुने के aquifers वो local level से बहुत बढ़े पैमाने के level तक आपको प्राफ्त होगे और इसका time of exploitation भी आपको जादा सब लंबे समय तक मिलेगा वैसे ही sedimentary और aluvia ये unconsolidated तो sedimentary aquifers का range सबसे जादा है जैसे अगर आप इजित और ये areas में चलेगे तो वहाँ एक बहुत बड़ा aquifers system जिसको कहते है Nubian sandstone का sandstone का aquifers है इसका पैमाना बहुत बढ़ा है it cuts across state, national, international boundaries same with aluvial aquifers की पैमाना बहुत बढ़ा है और इसलिए उसके समय exploitation का समय भी लंबा चलता है अब ये ये सारी जो चीजे है ये अभी तक जो theory में बढ़ाई जाती है science में और इसका practical implication क्या है इसका सामाजिक इसका परिणाम क्या है इसमें आर्थिक स्तिति क्या है इसमें बहुत सारी चर्चा नहीं हो रही दूसरा चीज़ मैं यहां बात करना चाहूंगा वो है जिसको कहता हूँ externality कि अगर मेरा खेत है और मेरे खेत में अगर कुवा है और मैं अगर उस कुवे से पानी निकाल रहा है तो मेरे सामने क्या ये सवाल खड़ा होता है कि मेरे कुवे में मेरे ही खेत के नीचे से मैं पानी उठा रहा हूँ तो ये हमने कुछ तीन चार जगाओं पर एक मॉडलिंग डेटा के आदार में मॉडलिंग से कोशिश की कि अगर मेरे इस खेती के लिए मैं मेरे कुवे से अगर पानी निकाल रहा हूँ और वो अगर मेरे बगल वाले तीन यूनिट्स में मादो मेरा खेत एक हेक्टर का है और जो आदे हेक्टर के क्रापिंग के लिए मैं पानी जो कुवे से निकाल रहा हूँ वो अगर चार हेक्टर के नीचे वाले अक्वेफर से आ रहा है तो एक तरह से मेरे ख्याल से ये एक एक्स्टरनालिटी है मेरे लैंड फ्लॉट के मैनेजमेंट के लिए हो सकता है कि इन लोगों ये भी अगर एक एक हुआ निकाला और यही प्रकार का एक्रिकल्चर वहां बिखाया तो चार कुना चार 16 हेक्टर के नीचे से वो पानी आ रहा है मतलब ऐसे अगर हम बहार इसको लेके जाए तो हो सकता है कि कहीं न कहीं वो एक्वेफर की बाउंडरी या वाटर्शेंटीबांडरी या विल्लिज की बांडरी पे भी असर पड़ है यह उस से भी बाहर से पानी भो ले रहा है एक यह चीज जह है दूसरी जो चीज है विच इज particularly external to the ground water भूझोज़ से भी external है वो चीज यह है और इसमें से हम बहुत सारे areas में